इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज यानी कि जीईआरडी एक पुरानी यानी कि दीर्घकालिक स्थिति है जिसमें पेट में एसिड का अधिक उत्पादन होता है। Yees-D Capsule SR आपके पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है और हार्टबर्न और एसिड रिफ्लक्स से जुड़े दर्द से राहत दिलाता है। आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा कि इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारित किया गया है। जीवनशैली में कुछ सरल परिवर्तन जीईआरडी के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। इस बारे में सोचें कि कौन से खाद्य पदार्थ नाराज़गी पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें। छोटे, अधिक बार भोजन करें। यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें। सोने के तीन चार घंटे के अंदर कुछ न खाएं। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Yees-D कैप्सूल सीनियर को खाली पेट लेना है। Yees-D कैप्सूल सीनियर दो दवाओं का एक मिश्रण है, डोमपेरिडोन और एसोमेप्राजोल। डोमपेरिडोन एक प्रोकाइनेटिक है जो पेट और आंतों की गति को बढ़ाने के लिए ऊपरी पाचन तंत्र पर काम करता है, जिससे भोजन पेट के माध्यम से अधिक आसानी से आगे बढ़ता है। एसोमेप्राजोल एक प्रोटॉन पंप अवरोधक यानी कि पीपीआई है जो पेट में एसिड की मात्रा को कम करके काम करता है, जो एसिड से संबंधित अपच और नाराज़गी से राहत दिलाने में मदद करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।